नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने एसटी कैंपस पर, आपके अपने एसटी परिवार पर। दोस्तों, मैं कृष्ण सैनी आपके सामने एक बार फिर से हाजिर हुआ हूं एक शानदार साइंस टीजीटी KVS के लिए सेशन लेकर। जैसा कि आप लोगों ने कहा कि सर टीजीटी साइंस का सेशन अलग से लेकर आइए, तो भाई आपके सामने मैं यहाँ पर हाजिर हुआ हूँ दोस्तों एक दिन और है। चलो, तो जैसा कि आप सभी जानते हो कि तेज़ी से सेशन को हम लेके चल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों एग्ज़ाम डेट आ चुकी है, एग्ज़ाम डेट बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है, तो इसी के रिगार्डिंग हम थोड़ा सेशन को तेज़ी से लेकर चलते हैं दोस्तों। और मैं आपके लिए बता दूं, ये जो क्लास पाँच से छः बजे जो रहती है, ये डेली क्लास चला करती है। ओके, चलो, तो ये आपका KVS PRT TGT PGT के लिए बैच प्रॉपर चल रहा है और यही टाइम टेबल दोस्तों डेढ़ सौ घंटे लगातार जो मैराथन ली थी एसटी कैंपस ने, एसटी परिवार ने, जो आप लोगों के प्यार स्नेह से बहुत ज़्यादा सफल रही दोस्तों, वही ये सेम टाइम टेबल वहाँ पर तब्दील कर दिया गया था, राइट। चलो, उसके बाद में दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारी KVC, KVS PGT की कुछ बुक्स हैं, राइट, चाहे वो केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, आपकी कंप्यूटर साइंस, हिस्ट्री, हिंदी, सभी सभी की ये बुक्स हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम अपने क्वेश्चन पर कि क्या है हमारा आज का क्वेश्चन। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर विजिबल है मेरे भाई, क्या कह रहा है पहला क्वेश्चन देखिएगा। देखिए क्वेश्चन का लेवल लेवल आपको पता है शानदार रहने वाला है। क्वेश्चन कह रहा है कि ग्रेफाइट एक नर्म ठोस स्नेहक है जिसे पिघलाना मुश्किल होता है। इस विषम व्यवहार का कारण ग्रेफाइट है, यानी कि इस का जो कारण है ग्रेफाइट तो है। ग्रेफाइट में कौन सी चीज़ ऐसी है जो ये कारण है कि सबसे पहले ग्रेफाइट के बारे में कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं। सबसे पहले कि ग्रेफाइट क्या है दोस्तों, सॉफ्ट सॉलिड ल्यूब्रिकेंट है, स्नेहक। स्नेहक जो ल्यूब्रिकेशन के लिए, जो हीट को रिमूव करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, right. That is difficult to melt, यानी कि इसको पिघलाने के लिए, इसको मेल्ट करने के लिए। The reason of this ana anomalous behaviour is that graphite is, तो ग्रेफाइट के बारे में बताना है। तो भाई सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि ग्रेफाइट क्या है, कि ग्रेफाइट अपरूप है, अपरूप है मेरे भाई कार्बन का, का कार्बन का, ठीक है, यानी कि कार्बन का अपरूप है। और अगर हम बात करें ग्रेफाइट के रिगार्डिंग, तो पहला ऑप्शन हमको दिया हुआ है कार्बन परमाणुओं को कमजोर इंटरप्लेट बॉन्ड के साथ दृढ़ता से बंधे कार्बन परमाणुओं के छल्ले की सब की बड़ी प्लेटों में व्यवस्थित किया गया है। तो has carbon atoms arranged in large plates of rings of strongly bound carbon atoms with weak interplate bonds.
कुछ समझ में आ रहा है दोस्तों? चलिए मैं अभी बताऊंगा आपको। बाकी सेकंड पॉइंट है, एक गैर क्रिस्टलीय पदार्थ है, नॉन क्रिस्टलीन सब्सटेंस है, इनमें बहुलक जैसी परिवर्ती आणविक द्रव्यमान वाले अणु है। देखिए लास्ट कह रहा है हीरा का अपरूप है, तो भाई ये तो गलत हो जाएगा। एलोट्रोपिक फॉर्म ऑफ यहाँ डायमंड नहीं होगा, यहाँ कार्बन होगा, जो मैंने आपको सबसे पहले बताया। तो इसलिए मेरे भाई ये वाला तो वैसे ही गलत हो गया और ये वाले भी गलत हो जाएंगे। इसका सही आंसर क्या रहने वाला है? पहला इसका सही आंसर रहने वाला है। क्लियर? ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो ग्रेफाइट है, जो कि कार्बन की एलोट्रॉप है, इसमें अगर देखा जाए दोस्तों तो कार्बन एटम दूसरे कार्बन एटम से हेक्सागोनल में यानी कि यानी कि छह कार्बन एटम के साथ षटकोण में ये क्या होता है दोस्तों, जुड़ा रहता है, बिल्कुल इसकी तरह, है ना, ये ठीक है। इस तरीके से कार्बन एटम जुड़े हुए रहते हैं और यही रीज़न है कि इसको पिघलाना क्या है मेरे भाई, मुश्किल है। समझ में आ गया दोस्तों? क्लियर है ना? चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि आपने मकई के खेत में कवकनाशी का प्रयोग किया है तो आप अपघटन की दर और शुद्ध परिस्थिति पारिस्थितिक तंत्र उत्पादन यानी एनईपी के साथ क्या होने की उम्मीद करेंगे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। कह रहा है if you applied a fungicide, fungicide को हम बोलते हैं कवकनाशी। देखिए ये रहा कवकनाशी, यानी जो सुसाइड करता है, जो किल्स करता है, किसको दोस्तों? फंगस को, है ना। फंगस एक प्रकार का इन्फेक्शन होता है दोस्तों, जिसको हम कवक बोलते हैं। और कवक के अध्ययन को ही हम बात करें तो, स्टडी को ही बात करें तो दोस्तों क्या बोलते हैं? माइकोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? माइकोलॉजी बोलते हैं। समझ में आ गया? तो if you applied fungicide to a corn field, corn field का मतलब समझ रहे हो? बिल्कुल समझ रहे हो, मकई, मकई के खेत में यानी मक्के के खेत में, तो व्हाट वुड यू एक्सपेक्ट, आप क्या उम्मीद करते हो? क्लियर? दो चीज़ों के बारे में कमेंट करना है। एक तो है रेट ऑफ डिकम्पोजिशन, मतलब अपघटन की दर, अपघटन की दर। डिकम्पोजिशन क्या होता है दोस्तों कि बैक्टीरिया द्वारा कोई भी चीज़ को बहुत छोटे छोटे स्मॉलर पार्टिकल्स में फिर से नेचर में मिला दिया जाता है, फिर से प्रकृति में उसको वापस दे दिया जाता है। क्लियर? दूसरा कह रहा है net ecosystem production, net ecosystem protection जिसको एनईपी बोलते हैं। अब regarding to the environment, NEP की फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जा सकती है, तो वो क्या होती है? Net ecosystem production. अब इकोसिस्टम पारिस्थितिकी तंत्र, ये आपको पता ही है दोस्तों, जहाँ जहाँ सारे के सारे आपके फैक्टर्स प्रॉपर तरीके से रहते हैं तो उस पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है, राइट। तो दोनों पर हमको कमेंट करनी है, जबकि ऑप्शन में दे रखा है कि अपघटन दर घटेगी, एनईपी बढ़ेगी, decomposition rate would decrease, NEP would increase. तो दूसरा है न तो बदलेगा, नाइदर वुड चेंज, और अपघटन दर बढ़ेगी और एनईपी घटेगी। देखिए दोस्तों इसकी अगर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा।
ये क्या कहना चाह रहा है कि अपघटन दर जो हो जाएगा वो तो घटेगी, लेकिन दोस्तों लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर हम बोलें कि डिकम्पोजिशन रेट वुड डिक्रीज और एनईपी वुड इंक्रीज, तो नेट इकोसिस्टम जो प्रोडक्शन होगा वो क्या होगा, बढ़ेगा। Romi Singh ji very good evening, स्वागत है। अनवी जी आपका भी स्वागत है, सभी का स्वागत है दोस्तों, राइट। तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर वन हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन खोपड़ी की हड्डी नहीं है? किसकी हड्डी दोस्तों? खोपड़ी की, यानी आपके स्केलेटन सिस्टम से ये लिया गया क्वेश्चन है, राइट। तो which of the following is a skull bone, तो स्कल बोन एक्सियल स्केलेटन का टाइप है। किसका? एक्सियल स्केलेटन का, एक्सियल स्केलेटन का, ठीक है। तो उसमें दोस्तों 24 तो आपकी रिब्स हो जाती हैं पसलियां, और 26 पीछे हो जाती हैं बैकबोन। तो 24 और 26 कितनी हो गई मेरे भाई? 50 हो गई, है ना। उसके बाद में दोस्तों एक हो जाती है ये हायोड, कौन सी हो जाती है? हायोड, और ये वाली है ना, और एक हो जाती है स्टर्नम, दो ये हो गई, बचती है 28, है ना। कौन सी बचती है दोस्तों आपकी 28, क्योंकि भाई 30 बची 80 होती है टोटल एक्सियल हड्डी। और रोमी सिंह जी ने बहुत अच्छा आंसर दिया है यहाँ पर, एक्चुअली सही आंसर दिया है, क्योंकि दोस्तों यही इसका सही आंसर होगा, नशिका, है ना। फीमर हड्डी की बात करें तो भाई ये लार्जेस्ट बोन होती है हमारी बॉडी की, और ये लेग में होती है, थाई बोन बोलते हैं इसको, है ना। क्या बोलते हैं? Thigh bone. क्लियर। एटलस की या टीबिया फिबुला की बात करें तो ये भी आपकी लेग की ही बोन होती है। क्लियर। और एटलस की बात करें तो दोस्तों एटलस कहाँ की बोन होती है ये आपको मुझे कमेंट करके बताना है। समझ में आ गया दोस्तों? पूरी की पूरा स्केलेटन सिस्टम मैंने आपको पढ़ाया हुआ है और आपका बिल्कुल आपने पढ़ा है इसको, तो आप मुझे बताएंगे कि एटलस क्या है दोस्तों, एटलस कहाँ की हड्डी है। जबकि दोस्तों देखिए सबसे पहले फीमर, फीमर आती है, फीमर से नीचे टीबिया फिबुला आती है, दो हड्डी में बढ़ जाती है और उसके बीच में पटेला रहता है। क्या रहता है? पटेला रहता है, राइट। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया आपको, क्या हो जाएगा? नेसल हो जाएगा। क्लियर है ना? चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा आमतौर पर एजोमैग्नेटिक स्टॉर्म में नहीं देखा जा सकता? निम्नलिखित में से कौन सा आमतौर पर एजोमैग्नेटिक स्टॉर्म में, ये एजो नहीं है दोस्तों, जियोमैग्नेटिक है ये, है ना, जियो, ठीक है, ये जियो है। गलती कहाँ हुई है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, which of the following is not generally observed in in a, यहाँ पे क्या आएगा ए, और ये हो जाएगा जियो मैग्नेटिक स्टॉर्म। जियो का मतलब होता है दोस्तों किससे? अर्थ से, किससे? अर्थ से। और मैग्नेटिक आपका चुंबकीय क्षेत्र हो ही गया, चुंबकीय प्रभाव। और स्टॉर्म का मतलब आपको पता ही है दोस्तों, तूफान।
क्लियर है? हाँ चलिए, बिल्कुल सही कहा आपने। हाँ ठीक है, चलिए तो दोस्तों आपको बताना है कि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में उतार चढ़ाव के कारण होता है fluctuation in earth's magnetic field. तो भाई पूछ रहा है कि which of the following is not generally observed in in geomagnetic storm. तो जब जियोमैग्नेटिक यानी कि मैग्नेट अर्थ, देखिए अर्थ और मैग्नेटिक, तो इससे संबंधित कोई स्टॉर्म, कोई कोई अननेसेसरी चीज़ घटित होती है दोस्तों, तो उसमें क्या चीज़ नहीं होगी। तो भाई सीधा सीधा सा फैक्ट है कि फ्लक्चुएशन तो होगा, यानी चुंबकीय पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में उतार चढ़ाव तो होगा। दूसरा है माइक्रोवेव प्रसार में व्यवधान, डिसरप्शन ऑफ माइक्रोवेव प्रोपोगेशन। तीसरा है disruption of electrical power transmission, इसमें भी होगा भाई, विद्युत शक्ति संचारण में भी होगा। तीस लास्ट वाला है अपशेष आवेशित कण सूर्य से निकलते हैं, चार्ज पार्टिकल नहीं, ये ये भी नहीं होगा भाई। इसका आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई, सेकंड इसका सही आंसर हो जाएगा जो कह रहा है disruption of microwave propagation. Microwave की बात करें तो दोस्तों ये आपकी किस में यूज़ होती है, आपके दूर संचार में, टेलीकम्युनिकेशन में यूज़ होती हैं। पास के लिए आपकी इंफ्रारेड होती हैं, तो दूर के लिए कौन सी इस्तेमाल होती हैं, आपकी माइक्रोवेव इस्तेमाल होती है। So the correct answer of this question is option number two. Okay, चलो ये क्वेश्चन का आंसर देंगे, बहुत आसान क्वेश्चन है। नेत्र गोलक की अग्र गुहा की सामग्री होती है। The content of anterior cavity of an eyeball is, the content of the anterior cavity of an eyeball is, क्या बोलते हैं उसको? आई बॉल समझ में आ रहा है? बॉल जो आ, मतलब आई जो होती है, वो जो आई होती है ना मेरे भाई, तो वो जो होती है वो आपकी एक टेनिस की बॉल की तरह होती है आँख, और टेनिस की बॉल को पकड़ के उस पर एक छोटा सा हिस्सा बनाए ना, ये इस वाला हिस्सा सिर्फ हमारे लिए विजिबल रहता है, राइट। तो वही पूछ रहा है कि इसमें जो एंटीरियर कैविटी होती है आई बॉल की, तो उसमें क्या भरा रहता है? तो गलती से अगर कुछ आंख में गिर जाए तो पानी सा निकलता है, जब पानी सा निकलेगा तो वहां से क्या आएगा दोस्तों, धूल मिट्टी उसके साथ आ जाएगी। तो वो क्या होता है, एक्वस ह्यूमर बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं, जलीय हास्य बोलते हैं, एक्वस ह्यूमर बोलते हैं। अरे Salu ji very good morning, very good morning. कहाँ थी सालू जी? मैंने सुनने में आया था कि आप शादी में बिजी थी। अरे भाई किसकी शादी थी? तुम्हारी शादी की ही चर्चाएं चल रही हैं या कुछ और शादी थी, या कहीं और देश विदेश गई थी तुम, सीक्रेट मिशन पे गई थी? कितने दिन बाद डेढ़ सौ घंटे की मैराथन एसडी कैंपस ने ली थी, उसमें भी तुम नहीं थी। वजह बता बताओगी क्या भाई? यहाँ पर होगा एक्वस ह्यूमर दोस्तों, क्या होगा यहाँ पर? एक्वस ह्यूमर इसका सही आंसर होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो गलत नहीं होना चाहिए। जलीय घोल के तापमान में वृद्धि का परिणाम, ठीक है दोस्तों, अगर हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं किसका, एक्वस सॉल्यूशन का, अगर हम एक्वस सॉल्यूशन का टेम्परेचर बढ़ा दें, जलीय, किसी भी जलीय घोल का तापमान बढ़ा दें, तो उसका रिजल्ट क्या होगा, उसका रिजल्ट क्या होगा मेरे भाई, ये बताना है कि सर मोलरिटी बढ़ जाएगी या तिल अंश बढ़ना, मोल फ्रैक्शन बढ़ जाएगा, मोलरिटी डिक्रीज हो जाएगी या मास परसेंटेज इंक्रीज हो जाएगी। सर जी बुआ के लड़के की शादी थी, कल फिर जा रही हूँ मामा की लड़की की शादी में। रो, अरे भाई सालू जी, यही बुआ के लड़के, मामा के लड़के, इनके लड़के, चाची के पापा के लड़के, जब सिलेक्शन नहीं होगा ना, यही छाती पीट पीट के तुम्हें रोएंगे, चढ़ाएंगे। अरे क्या हुआ, तू तो ये कहती थी, तू तो वो कहती थी। तो भाई इस बार ठान लो, रिश्तेदारों को दिखा दो, जिन रिश्तेदारों के लिए तुम अपना टाइम वेस्ट कर रही हो ना, वही चढ़ाएंगे। चलिए, तो मैं ऐसे ही कह रहा था, लेकिन आजकल ये सच भी है, ये आप भली बात ही जानते हैं दोस्तों। चलो, तो इस क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा, देखिए भाई, इसका हो जाएगा मोलरिटी टू डिक्रीज, यानी कि मोलरिटी कम होगी। देखिए दोस्तों, मोलरिटी क्या होती है, सबसे पहले तो हम इस पर चर्चा करेंगे, है ना। मोलरिटी, तो मोलरिटी का मतलब होता है, एम से इसको डिनोट करेंगे दोस्तों, तो मोलरिटी का मतलब हो जाएगा number of moles, number of moles upon total solution, total solution. ठीक है दोस्तों, टोटल सॉल्यूशन, क्लियर। अब यहाँ पर देखिए, एक चार्ल्स का नियम था, इसको मैं आपको समझा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। एक चार्ल्स का नियम था, तो चार्ल्स का नियम क्या था, T is directly proportional to V। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी सॉल्यूशन का, किसी भी गैस का, है ना, या सॉल्यूशन का हम क्या बढ़ाएंगे दोस्तों, टेम्परेचर को बढ़ाएंगे, तो टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो उसका वॉल्यूम बढ़ेगा, उसका क्या बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा। और जब उसका वॉल्यूम बढ़ेगा तो अगर हम यहाँ पर बोलें, यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों, वॉल्यूम ऑफ टोटल सॉल्यूशन। तो इस वाले फॉर्मूले से हम क्या देख रहे हैं कि m क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, मोलरिटी क्या है, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वॉल्यूम से। क्लियर। रोमी सिंह जी कह रहे लड़की बस तैयारी करके रह गई, हाँ यही कहेंगे। चलो, तो जब इन्वर्सली होता है तो टेम्परेचर बढ़ने से वॉल्यूम बढ़ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है तो ये इन्वर्सली है, तो मोलरिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। मशरूम क्या है दोस्तों, आप सोच रहे होंगे सर मशरूम को तो मैं जानता हूँ, मशरूम तो मैंने खाया है, मैं इसका आंसर भी दे सकता हूँ या दे सकती हूँ, लेकिन दोस्तों ऑप्शन ही ऐसे हैं कि पहली बार सुने हैं, है कि नहीं। चलो, तो मशरूम क्या है भाई, मशरूम एक प्रकार का ईटेबल, खाने योग्य फंगी यानी कि कवक है। क्या है भाई, ईटेबल फंगी है, खाने योग्य कवक, पहली चीज क्लियर। चलो।
तो फाइकोमाइसिटीज है, बेसिडियोमाइसिटीज है, ये एक फैमिली है, फंगी की फैमिली है, कवक बोलते हैं, रोमी सिंह जी सही कहा। तो इसे हम क्या बोलते हैं, कवक बोलते हैं। क्लियर? तो सवाल पैदा होता है कि ये किस फैमिली का है या इसके परिवार को क्या बोलते हैं। देखिए मैं ही आपको बता देता हूँ, बेसिड ओमाइसिट्स बोलते हैं इसको, ठीक, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बेसिडियो। क्या बोलेंगे, देखो इसको अलग अलग भी लिख सकते हैं, बेसिडी ओमाइसीट्स। क्लियर है? तो ये पूरी फैमिली होती है एक फंगी की, जिस फंगी के फैमिली से कौन रिलेट करता है, मशरूम रिलेट करता है। ये आपने खाया भी होगा, इसकी प्रॉपर खेती होती है और अच्छा खासा पैसा भी देती है इसकी खेती। क्लियर है ना सर? अब तो जाना पड़ेगा शशि में छः हज़ार कपड़े ले हुए। हाँ भैया, उन कपड़ों में सिर्फ मतलब ठंड वाले कपड़े नहीं होंगे, वो फैशन वाले होंगे सारे, है ना। चलिए सोमी जी कह रहे हैं क्लियर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो विटामिन्स के बारे में बताना है दोस्तों। किसके बारे में बताना है? विटामिन्स के बारे में बताना है। तो विटामिन्स क्या होते हैं और इनके बारे में पढ़िए और कमेंट दीजिए। कह रहा है कि कार्बनिक अणु होते हैं जिनका उपयोग कोशिका के भीतर ऊर्जा और सूचना के हस्तांतरण के लिए किया जाता है। ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं तो बात ठीक है, that are used for transfer of energy and information within the cell. चलो नेक्स्ट क्या है, small organic molecules that make up a part of an enzyme cofactor या organic compounds that are the building block of protein. ये तो खैर नहीं होगा तीसरा, या फिर या फिर major energy source for bacteria, ये भी नहीं होगा। बात जो फंसेगी दोनों में फंसेगी, दोनों में से आपको बताना है। Pooja Verma ji good evening, special good evening. चलो तो पूजा जी इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा सर? छोटे कार्बनिक अणु होते हैं जो एंजाइम कोफैक्टर का एक हिस्सा होते हैं, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि दोस्तों ये हमको एनर्जी नहीं देते हैं, ऊर्जा नहीं देते हैं, इसलिए इसका क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। बहुत शानदार रोमित जी, बहुत शानदार। चलो क्वेश्चन थोड़े से बड़े हैं लेकिन भाई आसान भी हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि परफेक्टली इलास्टिक बॉडी के बारे में बताइए। किसके बारे में बताना है भाई? परफेक्टली इलास्टिक बॉडी के बारे में बताना है। For a perfectly elastic body, elasticity property समझ रहे हैं, किसी चीज़ को खींचो फोर्स लगाकर और उसको छोड़ दो तो वो पुरानी अवस्था में चली जाती है, जैसे कि रबर। लेकिन रबर से अच्छा जो इलास्टिक है वो स्टील है, राइट। चलो तो कह रहा है कि वस्तुओं को आधे में तोड़ने के लिए आवश्यक बल की मात्रा वस्तु के लंबाई के व्यतिक्रमानुपाती होती है। व्यतिक्रमानुपाती कि क्या होता है, वस्तुओं के आधे में तोड़ने के लिए आवश्यक बल। अच्छा बल कह रहा है दोस्तों, बल व्यतिक्रमानुपाती होगा किसके दोस्तों, लंबाई के। किसके, लंबाई के। चलो देखिए इसमें हुक्स लॉ का यूज करते हैं हम। किसका यूज करते हैं, हुक्स लॉ का। एक टर्म होता है दोस्तों स्ट्रेस, फोर्स अपॉन एरिया, है ना, और एक होता है स्ट्रेन, यानी प्रतिबल और स्ट्रेन, स्ट्रेन को विकृति बोलते हैं। ये क्या होता है दोस्तों, change in length upon original length.
और इन दोनों का रेशो को अगर हम कर दें तो उसे बोलते हैं ई, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, प्रत्यास्थता गुणांक। याद आ रहा है? तो अब हम इसको दोस्तों ई बराबर निकालेंगे तो अंदर की अंदर बाहर की बाहर, तो ई बराबर कितना हो जाएगा भाई, F into F into L, F into L और ए इंटू डेल्टा एल, यानी चेंज इन लेंथ या ओरिजिनल लेंथ हो जाएगा। अब हमसे पूछ क्या रहा है कि परफेक्टली इलास्टिक सब्सटेंस यानी कि डेल्टा एल की वैल्यू अगर हम यहाँ से निकालें तो कितना हो जाएगा, ए इंटू ई। तो यहाँ से डेल्टा एल किसके प्रोपोर्शनल आ रहा है, एफ के प्रोपोर्शनल आ रहा है, ना कि इन्वर्सली आ रहा। तो पहला वाला तो कट जाएगा दोस्तों। खिंचाव की सीमा लागू बल के सीधे समानुपाती होती है। दूसरा वाला इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, ये मैंने आपको हुक्स लॉ के सहायता से ये बता दिया। बी आएगा क्योंकि जितना ज़्यादा खींचते हैं रबर उतना ही जलंब, बिल्कुल सही कहा। तो ये कंसेप्चुअल, कंसेप्चुअली हो गया और, और न्यूमेरिकली इसको हम कैसे प्रूव कर सकते हैं ये मैंने दिखाया कि जितना खींचेंगे वो सीधा सीधा किस पर, चेंज इन लेंथ किस पर निर्भर है, फोर्स पर निर्भर है। क्लियर है ना, समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं भाई। क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिएगा कि कौन सी कोशिका एलर्जी प्रतिक्रियाओं और सूजन को, सूजन को उद्घाटित करती है। Which cell evokes allergic reactions and inflammation, inflammation जो कि आजकल की एक गंभीर समस्या है मेरे भाई, सूजन है ना। तो कौन सा सेल एलर्जिक रिएक्शन और सूजन को क्या करता है दोस्तों, उद्घाटित करता है। ठीक है, तो बताइए फटाफट से। याद है कुछ? ब्लास्ट, रोमी सिंह जी कह रहे हैं ब्लास्ट, ब्लास्ट नहीं मैस्ट सेल होगा दोस्तों। क्या होगा, मैस्ट सेल। ये लिम्फोटिक सेल का ही एग्जाम पार्ट है दोस्तों, किसका, लिम्फोटिक सेल का ही पार्ट है। क्लियर? तो इसका जो सही आंसर होगा ये मैस्ट सेल होगा। ये आपके इंटेस्टाइन, लंग्स, ये सारी जगह पाई जाती हैं। और ये क्या है, लिम्फेटिक यानी डब्ल्यू बी सीज का ही टाइप है जो कहीं ना कहीं एलर्जीज, रिएक्शंस और इन्फ्लेमेशन के लिए उत्तरदायित्व रहता है। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, नीचे दिए गए यौगिक का I U P A C name बताना है। इससे पहले आप पूजा वर्मा जी इसका आई यू पी ए सी की फुल फॉर्म भी लिखेंगी, क्योंकि इसकी फुल फॉर्म कल मैंने आपको बताई थी, इंटरनेशनल यूनियन करके कुछ थी, तो थोड़ी सी हिंट मैंने आपको दे दी है, बाकी का काम आप कर दीजिएगा, राइट। तो बताएं what is the I U P A C name of the, what is the I U P A C name of the below compound. क्या होगा मेरे भाई, आई यू पी ए सी नेम पर चर्चा करनी है तो क्या होगा इसका आई यू पी ए सी नेम? चलो बता दो भाई सालू जी, कब? बताओ सालू जी, फटाफट से बताएं क्या होगा इसका आंसर। हाँ, international union pure and applied chemistry, चलिए बहुत बढ़िया, international union for pure and applied chemistry, बिल्कुल सही बात है। अब मुझे चाहिए इसका आंसर, क्या चाहिए? अब चाहिए मुझे इसका आंसर। तो भाई यहाँ पर एक क्लोरो फंक्शनल लगा हुआ है तो यहीं से नाम देना पड़ेगा वन टू थ्री, है ना। और या तो इसको फोर दे लो या इसको फोर दे लो, बात एक ही है, किसी को भी फोर नाम दे लीजिएगा आप। तो ये हो गया one two three four, right. तो अब हम देख रहे हैं कि एक पे तो लग रहा है क्लोरो और एक दो तीन, तीन पे लग रहा है मिथाइल, तो वन क्लोरो थ्री मिथाइल और ये हो जाएगा भाई ब्यूटेन। बताइए एग्री हैं सभी, नहीं एग्री हैं? किसी ने दिया? हाँ, सालू जी ने दिया, पूजा जी ने दिया कि सर इसका आंसर कैसे होगा। देखा आपने, पहले पे लग रहा था क्लोरो, दूसरी और तीसरे पे लग रहा था मिथाइल, और ये one two three four, four पे आ जाएगा ब्यूटेन। क्लियर? चलो एक बच्चों वाला न्यूमेरिकल, बहुत आसान सा। रोमी सिंह जी वाकई ही बहुत आसान न्यूमेरिकल है। टेक your time, पहले आप अपना टाइम लीजिए, पूरी तीस सेकंड है आपके पास, इस क्वेश्चन का आंसर निकालिए। कह रहा है कि एक निश्चित उपकरण है जो बारह जूल प्रति मिनट की दर से ऊर्जा की खपत करता है। यह कहने के समान है कि उपकरण खपत करना, ठीक है, मतलब कि ए सर्टेन, कोई सर्टेन अप्लायंसेज है जो कि किस रेट से ऊर्जा को खा रहा है, बारह सौ जूल पर मिनट। तो this is same as saying, ये ऐसा है, ऐसा सेम कहने से है कि डेट द अप्लायंसेस कंज्यूम, कि अप्लायंसेस कंज्यूम कर रहा है बीस किलोग्राम, बीस वॉट, बीस न्यूटन या बीस मीटर प्रति सेकंड, कौन सी चीज दोनों में सेम है ये बताना। अरे सालू जी बीस न्यूटन तो आपने किस फंक्शन कहा है? तो पूजा जी जो बात आपने कल की थी वही बात आज आपने की है कि functional group chloro side chain methyl की तरफ से होगा। शानदार। चलिए जय हिंद जय भारत अंजलि जी, स्वागत है आपका, जोरदार स्वागत है। बहुत ही शानदार तरीके से आंसर करना है आपको। और यहाँ पर आ गया है बीस किलोग्राम प्रति सेकंड चुकता है। अरे मेरे भाई क्यों कंफ्यूजन हो रहे हो, बिल्कुल एनसी क्लास का क्वेश्चन है। रोमी सिंह जी देखिए कैसे एनसी क्लास का क्वेश्चन है। जब यहाँ पर हमको दे दिया है मेरे भाई बारह सौ जूल पर मिनट, अब आपको पता होना चाहिए कि सर कि सर जूल पर सेकंड किसकी यूनिट होती है, ये किसकी यूनिट होती है। देखिए जूल किसकी हो गई, वर्क की, और सेकंड किसकी होगी, टाइम की। तो मेरे भाई वर्क अपॉन टाइम क्या होता है, पावर होता है ना, पावर है ना। और पावर की दूसरी इकाई क्या होती है, वॉट होती है। तो यहाँ पर जूल पर सेकंड, तो इस बारह सौ को अगर हम साठ से डिवाइड कर देंगे तो छः दूनी बारह बीस आ जाएगा। साठ से डिवाइड क्यों किया, क्योंकि जूल पर सेकंड होती है, लेकिन ये जूल पर मिनट है, तो मिनट को हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, सेकंड में। तो अब ये बन गया वॉट, तो कितना बन गया, बीस वॉट. तो बीस वॉट कह लीजिए या बारह सौ जूल पर मिनट कह लीजिए, दोनों बात कैसी है, सेम है। अब बताइए लॉजिक कैसा लगा।
अंजलि जी समझ में आया नहीं आया? सिंपल सा लॉजिक था ना मेरे भाई, कुछ था क्या इस क्वेश्चन में? हाँ डी फॉर दरोगा तो ठीक है, लेकिन समझ में आया कुछ था क्या क्वेश्चन में? कुछ भी नहीं था ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? प्राकृतिक हत्यारा कोशिकाएं हैं, नेचुरल किलर। ये तो मूवी वाले विलन का सा नाम हो गया दोस्तों, लेकिन अब भैया हो गया तो हो गया। चलिए बहुत शानदार अंजलि जी, हैशटैग क्लियर। तो नेचुरल किलर सेल्स आर क्या है? Natural killer increased by immunization, cytologically T कोशिकाएं होती हैं या बी कोशिकाएं जो बिना पूरक के मार सकती हैं, या, या बीटा कोशिकाएं that can kill without complement, या फिर able to kill virus infected cells without prior sensitization, बिना पूर्व संवेदनीकरण के वायरस से संक्रमित कोशिकाओं को मारने की सक्षम। यही है, यही है पूजा जी, खतरनाक वाला काम है इसका। और सबसे ज़्यादा ये जो एक्टिव होती है ना, ये प्रेगनेंसी में होती है, प्रेगनेंसी में, प्रेगनेंसी, ठीक है। प्रेगनेंसी मतलब कि जो जब महिलाएं गर्भवती होती है ना, जब ये नेचुरल जो किलर सेल्स होती है ना, ये प्लेसेंटा के द्वारा जितनी भी ये एंटीबैक्टीरियल का भी काम करती है, राइट। समझ में आ गया ना? अब आगे से याद रहेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपसे होना चाहिए। चलिए कोई बात नहीं Anjali ji, but this question, this question is very very important and very very easy too. So you must, you sir आपकी शादी कब बता दो। मेरी शादी? सालो जी किसकी शादी के बारे में पूछ रही हो आप? वाकई ही मेरी शादी के बारे में जानना चाहती हो क्या? हाँ चलिए, सतह से निकट पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण 9.81 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। तो मेरे भाई आपको किसकी वैल्यू दे दी है? जी की वैल्यू दे दी है। रोबिन जी और पूजा जी, मुझे आपसे इस क्वेश्चन को करने की पूरी पूरी उम्मीद है। कोशिश करिएगा, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, इसलिए कोशिश करिएगा। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा कि अच्छे रिजल्ट पाने के लिए बातों से नहीं रातों से लड़ा जाता है। समझ में आया मेरे भाई? तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि जी की वैल्यू आपको 9.81 दी हुई है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और फिर दिया हुआ है, अच्छा the gravitational acceleration of the earth दिया हुआ है ये। उसके बाद if a pizza of mass, तो भाई पिज्जा का मास बड़ा तकड़ा दिया हुआ है भाई, यानी कि एम की वैल्यू हो गई 3 kilogram. Is drop from a great height, how far will the pizza fall in two, ये सेकंड है दोस्तों, इसको 2 सेकंड कर लीजिएगा। क्या कर लीजिएगा? 2 सेकंड, ठीक है, यानी कि टाइम दिया हुआ है 2 सेकंड। चलिए तो रोमी सिंह जी स्पेशली बताएं।
सही बात है सर आपकी। चलो बहुत बढ़िया। सालू जी बताया नहीं, अरे किसकी शादी? मेरी, मतलब मेरी शादी जानना चाहती हो कि मेरी शादी कब है या कुछ और जानना चाहती हो? हाँ चलो, तो भाई 19.6 आया है सालू जी का। तो भाई यहाँ पर ये दे रखा है और हमसे पूछा क्या है, how far will the pizza fall, कितनी ऊंचाई पर गिरेगा। अब ये मान लीजिए मैं पिज़्ज़ा 3 किलो का पिज़्ज़ा है, मैं इसको नीचे गिरा रहा हूँ, तो जब मैं नीचे गिराऊंगा तो इसको लेके खड़ा हूँ तो इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो हो जाएगी। एग्री या नहीं? क्लियर। और अब जब आप हाइट पूछना चाह रहे हो तो हमें पता है h is equal to U T plus half G T square होता है। यहाँ माइनस हो जाता, अगर नीचे से ऊपर जाता, ऊपर से नीचे आ रहा है तो प्लस ही रहेगा। क्लियर है? हाँ आपकी ही तो सर। अरे सालू जी मेरी शादी छोड़िए, ये बताइए कि आप शादियों में जाना कब कम करेंगी, इतने दिन तक शादी में रही हैं आप। ठीक है, चलिए तो भाई मेरी शादी हो चुकी है। रिसेंटली मुझे जनवरी में एक पुत्र प्राप्त भी हुआ था, है ना, मेरे मतलब बेटा भी हो चुका है, मेरे एक बेटी भी है ऑलरेडी। तो मैं पूरी तरीके से फैमिली मैन हूँ, राइट। क्या हूँ मैं दोस्तों? पूरी तरीके से एक फैमिली मैन हूँ। तो यहाँ पर इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि भाई आप शादी में जाना छोड़ दो, है ना, और थोड़ा उस पर ध्यान दीजिए। क्लियर है? चलिए चले अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अंजलि जी हंस रही हैं, अंजलि जी हंस रही हैं, तो भाई लगा दीजिए। तो ये वाला टर्म तो दोस्तों पूरे का पूरा जीरो हो जाएगा, प्लस हाफ, और जी की जगह क्या रख देंगे, ये 9.81, और टी की जगह रख देंगे 2 इंटू टू, तो एक टू से तो 2 कट गया, और 9.81 की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो ये आ जाएगा दो एक दो, आठ दूनी सोलह, नौ दूनी अट्ठारह और एक उन्नीस पॉइंट छः दो, छः दो यानी कि 19.6। मैं देख पा रहा हूँ कि सभी का आंसर क्या आया है, सही आया है। Himanshu Agrahari ji very special good evening, स्वागत है आपका हिमांशु जी, स्वागत है। राइट दोस्तों, ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, इसका फटाफट से तेजी से आंसर कीजिएगा कि क्या इसका आंसर होगा। ओके चलो क्या कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे तनु एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक एसिड बोलते हैं इसको, के साथ प्रतिक्रिया पर हाइड्रोजन विकसित करती है। Which of the following metals evolve hydrogen on reaction with cold, in reaction with cold dilute H N O three. तो एच एन ओ थ्री क्या है भाई, एक खतरनाक एसिड है, और डाइल्यूट का मतलब होता है, डाइल्यूट का मतलब कुछ इस तरीके से होता है दोस्तों, देखिए ये हो गया एसिड और ये हो गया वाटर, ठीक है। तो अगर एसिड आपका दोस्तों 20 पार्ट है और 80 पार्ट वाटर का है तो उसे डाइल्यूट बोलेंगे, और इसको उल्टा कर दें, अगर 80-20 कर देंगे ना तो इसको हम फिर कंसंट्रेटेड एसिड बोल देंगे, कंसंट्रेटेड सांद्रता।
समझ में बात आ गई? फिलहाल यहाँ पर पूछ रहा है कि भाई कौन सी गैस इवॉल्व, मतलब which of the following metal evolves hydrogen reaction, तो इसका किसके साथ रिएक्शन कराएं कि हमको क्या मिले, हाइड्रोजन मिले। क्या मिले मेरे भाई, हाइड्रोजन। तो इसका कराएंगे दोस्तों Mg यानी कि मैग्नीशियम से। किससे कराएंगे, मैग्नीशियम से रिएक्ट करके, कॉपर से नहीं। देखिए एल्यूमिनियम, कॉपर और Fe ये तीनों ही कम रिएक्टिव है रेदर देन मैग्नीशियम। मैग्नीशियम सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, इसलिए यही इनसे रिएक्ट करेगा। समझ में आ गई बात, क्लियर? चलो नेक्स्ट, क्योंकि दोस्तों दूसरी चीज हम यहाँ पर मेटल वाला कंसेप्ट लगाएंगे तो खैर मेटल तो सभी ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ चलो कोई बात नहीं भी, कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु प्रकाश विद्युत प्रभाव सबसे आसानी से प्रदर्शित करेगी? Which of the following metals will exhibit a photo electric effect most, most easily? बहुत शानदार क्वेश्चन है। पहली बात तो मेटल बताना है जो एक प्रॉपर्टी को एग्जिबिट करती है, है ना। तो कौन सी धातु प्रकाश विद्युत प्रभाव से सबसे आसानी से प्रदर्शित करेगी दोस्तों? अब बात आती है कि सर ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, है ना, प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है? भाई कुछ नहीं होता, जब भी कोई रे, यानी जब भी कोई प्रकाश की रे, सर चॉकलेट बांट दो, क्यों चॉकलेट क्यों बांट दूँ भी मैं, चॉकलेट क्यों बांट दूँ? पूजा वर्मा जी क्या कह रही है अंजलि जी, चॉकलेट बांट दो। पहले क्वेश्चन का सार समझ लीजिए भाई। क्या है कि which of the following metals will exhibit a photo electric effect. तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का मतलब है जब किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, जब कोई भी किसी चीज़ पर पड़ता है तो इलेक्ट्रॉन का इमिशन होता है दोस्तों, और वही जब इलेक्ट्रॉन का इमिशन होता है, इलेक्ट्रॉन का छटकना, है ना, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो वो किसके द्वारा होगा, वो एक ऐसे मेटल के द्वारा होगा जो आसानी से इलेक्ट्रॉन दे दे, जो आसानी से इलेक्ट्रॉन दे दे, जिसकी आयोनाइजेशन पोटेंशियल अधिक हो। क्लियर? तो वो सबसे अधिक किसकी है, सीजियम की है दोस्तों। और ये सारे के सारे देखिए, ये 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 ग्रुप वन से है, है ना, मैग्नीशियम नहीं है, मैग्नीशियम टू में आएगा। क्लियर? आपको पता होगा हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, सोडियम, हलीना, हलीना, हलीना ने की, है ना, तो क्या आ जाएगा दोस्तों, ये हाइड्रोजन हीलियम नहीं आएगा भाई, हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम, हलीना की के आ जाएगा रब, रूबिजियम से सीजियम और फिर फरियाद फ्रांसियम। ठीक है, समझ में आया? तो ये आपका होता था ना पहला ग्रुप, तो इसमें से जितना नीचे जाएंगे उतना ही क्या होगा आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बनेगा। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। परमाणु भार में वृद्धि के साथ क्षार धातुओं का गलनांक, डी फॉर धमाका। तो with the increase in atomic weight.
मतलब कि अगर परमाणु भार, एटॉमिक मास, एटॉमिक वेट अगर दोस्तों में वृद्धि होती है, बढ़ता है, तो क्षार धातुओं के गलनांक यानी कि जो मेल्टिंग पॉइंट होंगे एल्कली मेटल्स के, तो एल्कली मेटल्स किस ग्रुप को कहा जाता है दोस्तों? ग्रुप वन को कहा जाता है पीरियोडिक टेबल के अंदर। पहले ये आपको पता होना चाहिए। और ये किस ब्लॉक के अंदर आता है? ये एस ब्लॉक के अंदर आता है। देख लो सर, आपके स्टूडेंट ग्रुप में बातें बना रहे हैं, क्लास में नहीं आ रहे हैं। अच्छा, क्या किया जाए फिर? मैं भी चाचा फूफा नानी ताऊ की शादी में चला जाऊं क्या, पढ़ाना छोड़ दूं भाई, क्या करूं, बच्चों की गलती है, है ना। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि सर बी होगा। अरे मेरे भाई ध्यान से देखो क्वेश्चन को। पहली चीज़ तो ग्रुप वन में होता है, ठीक है। ग्रुप टू भी किस में होता है? एस ब्लॉक में होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? एल्कली अर्थ मेटल। क्या बोलते हैं भाई इनको? एल्कली अर्थ मेटल के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि एल्कली अर्थ मेटल किस ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है, ग्रुप टू को, और किस ब्लॉक में होते हैं ग्रुप वन और ग्रुप टू आपके एस ब्लॉक में होते हैं। समझ में आ गया? चलिए, तो सभी लोग कह रहे हैं बढ़ेगा, सालू जी कह रही हैं घटेगा, लेकिन थोड़ा सा लॉजिकली देखें कि जो भाई जैसे जैसे परमाणु भार में वृद्धि होती है, ठीक है, अब हमने कहा ग्रुप वन, तो ग्रुप वन में क्या चीज़ के मेल्टिंग पॉइंट, तो भाई मेल्टिंग पॉइंट तो जैसे जैसे नीचे जाएंगे वैसे वैसे डिक्रीज होता रहेगा। क्या होता रहेगा? डिक्रीज होता रहेगा, क्योंकि देखिए ये ही सीरीज है, यही ग्रुप वन है, है ना, हाइड्रोजन, हीलियम, सोडियम और फिर पोटेशियम, रूबियम, सीशियम और ये फ्रांशियम, ठीक है। तो यहाँ जैसे जैसे नीचे जाएंगे वैसे वैसे मेल्टिंग पॉइंट क्या होता चला जाएगा? डिक्रीज होता चला जाएगा। ये क्या जादू हुआ भाई, ये क्या जादू हुआ? तो क्या होता चला जाएगा मेरे भाई? डिक्रीज होता चला जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये तो कुछ लोगों को बहुत पसंद आने वाला क्वेश्चन है। नहीं सर आप पढ़ाओ, मैं मैं जा नहीं रहा हूँ पढ़ने, उन खिलाड़ी दिख रहा होगा पढ़ने में। अरे अंजलि जी छोड़िए, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, आपकी आत्मा तृप्त हो जाएंगी सभी के। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि जब वाइन को हवा में रखा जाता है, किस में रखा जाता है दोस्तों? हवा में। अब हवा में मतलब कि ऑक्सीजन में, और ऑक्सीजन मतलब ऑक्सीडेशन। सिंपल सा लॉजिक समझ में आया, आगे पढ़ना ही नहीं है। हवा मतलब ऑक्सीजन और ऑक्सीजन मतलब ऑक्सीडेशन। तो जब वाइन को हवा में रखा जाता है तो यह किस कारण से खट्टी हो जाती है? क्या हो जाती है दोस्तों? खट्टी हो जाती है। तो when wine put in air it become sour due to, तो खट्टी हो जाती है मेरे भाई, किसके कारण हो जाती है ये बताना है। तो क्या फॉर्मिक एसिड का निर्माण हो जाता है या कोई वायरस घुस जाता है? तो भाई वायरस तो घुसेगा नहीं, वरना दारू पिएंगे नहीं, खुली छोड़ेंगे नहीं हम उसको, तो वायरस तो होगा नहीं, ना ही बैक्टीरिया होगा। अब दो बता दीजिएगा आपको, ठीक है। तो रोमी सिंह जी, रोमी सिंह जी ने देखिए बहुत ही बेहतरीन नो बॉल पर छक्का मारा है। इन्होंने डी फोर दरोगा की जगह डी फोर देवसेना कर दिया है, हैं। चलिए अच्छा है कि इन्होंने और ज़्यादा मूवी नहीं देखी, सिर्फ बाहुबली ही देखी है, इसलिए डी फॉर देवसेना किया है। नाइस, बहुत बढ़िया, अभी बहुत बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा मेरे भाई, ऑक्सीकरण हो जाएगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा। और किसका दोस्तों, सी टू एच फाइव, जिसको हम क्या बोलते हैं, इथेनॉल। इथेनॉल, इथेनॉल का सी एच थ्री को इसको क्या बोलते हैं, इथेनॉइक एसिड, इथेनॉइक एसिड, ठीक है। अब ये एसिड है तो सीधी सी बात है दोस्तों, खट्टापन तो होगा ही इसमें, होगा कि नहीं होगा? क्लियर है? चलो ठीक है रोमित जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मुझे बिल्कुल स्क्रीन से बाहर करने वाला है, सिम्बायोसिस के बारे में है, जिसको सहजीवन बोलते हैं। सहजीवन में सामान्य रूप से शामिल होता है मेरे भाई, क्या होता है फटाफट से बताएं और बहुत ध्यान से क्वेश्चन के ऑप्शंस पर प्रकाश डालेंगे, है ना। हाँ, नए हैं इस दुनिया में। अरे भाई डायलॉग बाजी कम करो, इधर ध्यान दीजिए, है ना। निकी जी भी आ चुकी हैं, गुरुजी डबल क्लास, डबल डबल डबल, अच्छा डबल नहीं डबल, डबल क्लास हो रही है, क्या करें? अरे भाई जो आपका सब्जेक्ट फेवरेट है उस पर फोकस करें ना, है ना। साइंस के देखिए फेवरेट है तो करिएगा। हर हर महादेव, हर हर महादेव निक्की जी, स्वागत है आपका, राइट। चलिए तो ए बी सी डी में से कोई होगा ना 19, तो 19 पर तो हम चर्चा कर रहे हैं भाई, तो बताइए फटाफट से। तो सालू जी कह रही हैं फिर तो एक महीने पहले ही जन्म हुआ होगा। सालू जी शादियों में दावत कम खाई जा रही है, डायलॉगबाजी ज़्यादा सीखी जा रही है, है ना। चलो तो रोमी सिंह जी कह रहे हैं डी होगा पक्का, देवसेना सालू सिसको मैं लाई सर जी। चलिए बहुत बढ़िया। अच्छा सालू को आप लाई हैं निकी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ मैंने बात की थी एमटीएस वाले बैच में सालू जी के बारे में मैंने आज बात की और सालू जी आज खट से इधर आ गई, बहुत बढ़िया। चलो तो दोस्तों सिम्बायोसिस का मतलब होता है दो लोग एक साथ रहते हैं, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ रहते हैं और एक दूसरे की लोग व्यवस्था करते हैं, ठीक है। कोई खाना बना देता है, कोई उसको शरण दे देता है, एक दूसरे को बिना नुकसान पहुंचाए। ये चीज़ कहाँ लिखी हुई है, पकड़ो उसको। तो एक जीव का उसके वातावरण के अनुकूल दूसरे जीव द्वारा प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन नहीं करना, रिप्लेसमेंट नहीं करना है मेरे भाई। नेक्स्ट क्या है, एक जीव एक परजीवी के लिए एक मेजबान है जो इसे बीमार होने के कारण बनाता है। नहीं, दूसरे को नुकसान पहुंचाना नहीं है, वरना सहजीवी तो होगा ही नहीं, राइट। नेक्स्ट, कोशिका विभाजन जिसके परिणाम स्वरूप शरीर के कुछ कार्यों के लिए विशिष्ट ऊतक बनते हैं। कोशिका विभाजन कहाँ से आ गया, लास्ट को और पढ़ लेते हैं। ए, एक स्थिति जिसमें दो अलग-अलग जीव एक साथ रहते हैं और वे दोनों लाभान्वित होते हैं, ये हुई ना बात। बिल्कुल एक दूसरे का फायदा उठाते हैं कि भाई रोटी तू बना लियो, सब्जी मैं बना लाऊंगी, दोनों मजे से खाएंगे कि मेरी मम्मी कहीं चली गई हैं, है कि नहीं। तो वही वाली स्थिति मेरे भाई क्या है, सिम्बायोसिस है, सहजीवन है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ, शैवाल, है ना।
एल्गी और फंगी बोले तो कवक, क्या है मेरे भाई? कवक और शैवाल, शैवाल, ठीक है। तो फंगी तो इसको प्रोटेक्शन देता है और एल्गे क्या करता है? खाने पीने की व्यवस्था करता है। एल्गे फूड की व्यवस्था करता है दोस्तों फंगी के लिए, और फंगी प्रोटेक्शन देता है कि मैं देखूँगा तेरे पास कौन आएगा तुझे मारने खाने। समझ में बात आई? हाँ बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिएगा दोस्तों, अरोरा बोलोसिस, अरोरा बोरोलिसिस बोलते हैं इसको, अरोरा या उत्तरी रोशनी या दक्षिणी रोशनी अप्रत्यक्ष रूप से उत्पन्न होता है। तो अगर आपने ये नाम नहीं सुना हो तो दोस्तों इस नाम को सुनिएगा, है ना, इसके बारे में पढ़िएगा। फिलहाल मैं आपको बता देता हूँ अरोरा बोरोलिस क्या होता है दोस्तों। ये, ये अगर हम बात करें कि उत्तरी और दक्षिणी में एक बहुत बेहतरीन सीन होता है जो आकाश में दिखाई देता है और जिसे देखने के लिए हजारों पर्यटक हर साल जाते हैं, ठीक है। ये इधर फिनलैंड साइड की तरफ ये होता है दोस्तों, है ना। अब वहाँ होता क्या है कि देखिए एक प्रॉपर्टी होती है मैग्नेटिक फील्ड की, जब कोई चुंबकीय क्षेत्र में कोई भी इलेक्ट्रॉन, कोई भी चार्ज पार्टिकल आ जाता है तो वो उसके अंदर ट्रैप हो जाता है। तो ऐसे ही जब सन, जब सन से, जब पृथ्वी के आस पे, आसपास कोई, कोई, अ, यहाँ पर हम बोलेंगे इसको सोलर फ्लेयर, सोलर मतलब सोल, तो जब कोई सोलर फ्लेयर आ जाता है या सन से कोई छिटक कर पार्टिकल्स आ जाता है बहुत ही आ, मतलब चमकने वाला, तो वो उस अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड, अर्थ द्वारा बनाए गए मैग्नेटिक फील्ड में ट्रैप हो जाता है, तो वो मतलब निकल नहीं पाता, तो वो बार बार जलता हुआ जलता हुआ दिखता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, अरोरा बोरोलिस का फिनोमिना बोलते हैं दोस्तों। क्लियर, समझ में आ गया? हाँ, नॉर्थ अवे, नॉर्वे, बिल्कुल सही कहा यहाँ पे रोमी सिंह जी ने। और देखिए इसको देखिएगा, आप इसको देखिएगा और यूट्यूब पर देखिएगा, बहुत मतलब खूबसूरत नज़ारा दिखता है। मैं आपको यहाँ पर दिखाता लेकिन ठीक है, तो बहुत खूबसूरत वो दिखता है, मतलब बहुत सारे लोग उसको देखने के लिए जाते हैं। क्लियर है? चलो next question, zinc salt as are you, zinc salts used in deodorant, किसमें यूज होते हैं? डिओड्रेंट में। तो डिओड्रेंट में इस्तेमाल होने वाले जिंक साल्ट के रूप में कार्य करते हैं, है ना। Zinc salts used in deodorant act as, तो बताइए भाई जिंक साल्ट जो होते हैं वो डिओड्रेंट्स में क्यों यूज करते हैं? एंटीबैक्टीरियल है और एंटी, अच्छा प्रतिजीवाणु है और प्रतिस्वेदक है, एंटी पर स्पायरेंट, एंटीसेप्टिक नहीं है, एंटीसेप्टिक नहीं है, एंटीबैक्टीरियल और एंटी परस्पायरेंट है, एंटी परस्पायरेंट है और एस्ट्रिंजेंट्स हैं यानी कि कसेले हैं, या फिर एंटी परस्पायरेंट्स हैं और इंसेप्टिसाइड्स भी हैं, या फिर एंटीसेप्टिक है, ये है। क्या लग रहा है आपको कौन सा होगा, है ना? तो बताइए भाई फटाफट से क्या होगा।
चलिए दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ए। और इसमें जो जिंक साल्ट का सबसे बेहतरीन जो साल्ट इस्तेमाल होता है ना, वो जिंक ऑक्साइड इस्तेमाल होता है। जिंक का कौन सा होता है? जिंक ऑक्साइड होता है। चलिए नेक्स्ट आसान सा क्वेश्चन है, कौन सा परिस्थितिक, जल्दी से तीन क्वेश्चन और बचे हुए हैं दोस्तों, जल्दी जल्दी से आंसर कीजिएगा। फिर नेक्स्ट क्लास आपको वहां पर जो एसएससी जी एमटीएस की क्लास चल रही है वहां पर सभी को जाना है कि कौन सा पारिस्थितिक पिरामिड हमेशा सीधा होता है। कैसा होता है वो, वो दोस्तों सीधा। इकोसिस्टम का, इकोलॉजिकल का कौन सा पायरामिड हमेशा कैसा मिलेगा? अपराइट मिलेगा, सीधा मिलेगा दोस्तों। कैसा मिलेगा? सीधा। थोड़ा सा और बड़ा बना देता हूँ उसको मैं, है ना। चलिए हाँ, आप पहले आप बताइए कैसा मिलेगा मेरे भाई, कैसा मिलेगा? सीधा मिलेगा, है ना। तो बताइए फटाफट से कहाँ है। चलो चलिए बताइए फटाफट से किसका मिलेगा। Very good evening silent killer भाई, वेरी गुड इवनिंग भाई। वो मिलेगा ऊर्जा का पिरामिड। अरे किसका, ये क्या हो गया, किसका मिलेगा दोस्तों? ऊर्जा का पिरामिड मिलेगा। ये ये होता है दोस्तों ऊर्जा का पिरामिड। देख यहाँ पर तो प्राइमरी आपके प्रोड्यूसर आ गए, प्राइमरी प्रोड्यूसर यानी उत्पादन करने वाले, जैसे कि प्लांट्स हो गए। फिर आपके प्राइमरी कंज्यूमर हो जाएंगे, ये खाने वाले, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर हो जाएंगे, फिर टर्सरी कंज्यूमर हो जाएंगे, ठीक है। तो प्राइमरी में दोस्तों जो पेड़ पौधे खाते हैं, जो उनको खाते हैं, वो टर्सरी में जो मांस मच्छी खाते हैं, और फिर फाइनली आपके दोनों वाले आ जाएंगे टर्सरी में। समझ में आ गया? तो इसका जो वो रहेगा वो हमेशा कैसा रहेगा दोस्तों? सीधा रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सुताली बोल, सुताली कहाँ से आ गया भैया? सी फॉर, सी फॉर क्या है? चुचुंदर है। अरे भाई बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका उपयोग ऑक्सीजन अंतरिक्ष कैप्सूल पनडुब्बी, याद रखिएगा दोस्तों, ऑक्सीजन अंतरिक्ष कैप्सूल पनडुब्बी और श्वास मास्क के स्रोत के रूप में किया जाता है। है अच्छा question, which of the following is used as a source of oxygen, space capsule, submarines में भी और ब्रीथिंग मास्क में भी किया जाता है। तो इतना इंपॉर्टेंट कैप्सूल कौन सा है बनाएंगे जिसको कैप्सूल को भाई साइलेंट भाई, वो होता है के ओ टू यानी कि पोटेशियम ऑक्साइड। क्या हो जाएगा मेरे भाई? पोटेशियम ऑक्साइड, ठीक है, पोटेशियम ऑक्साइड क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मानव आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? What is the life span of human RBC? What is the life span of human RBC? तो सभी बता दोगे सर 120 दिन होता है, ठीक है। और इनका जो जन्म होता है मेरे भाई वो कहाँ होता है? बोन मैरो, ब्लड के अंदर ही तो रहती हैं, तो बोन मैरो के अंदर होता है। और मरने की कहानी कहाँ होती है? स्प्लीन में होती है, प्लीहा में होती है। इसको क्या बोलते हैं भाई? अस्थि मज्जा। इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? अस्थि मज्जा, ठीक है। चले आगे, चले आगे मेरे भाई। चलिए लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सभी का सही जाना चाहिए, पूरा टाइम लीजिएगा रोमी सिंह जी, ये गलत नहीं होना चाहिए बिल्कुल, है ना। बताइए फटाफट से कि एक स्पीड बोट शुरू में 16 मीटर प्रति सेकंड की गति से, शुरू में कह रहा है ना, तो u बराबर कितना हो गया? 16 मीटर पर सेकंड की गति से यात्रा करते हुए 36 मीटर, तो यानी कि फाइनल वेलोसिटी कितना हो गया? 36 मीटर की दूरी, अच्छा सॉरी 36 मीटर की दूरी है, u बराबर 16 मीटर पर सेकंड और s distance कह रहा है 36 मीटर की दूरी समान रूप से 20 मीटर प्रति सेकंड की गति से, हाँ तो v बराबर कितना हो गया? 20 मीटर पर सेकंड करती है। तो नाव के त्वरण, तो यार त्वरण निकालना है, एक्सीलरेशन, कितना आसान क्वेश्चन है, बच्चों वाला क्वेश्चन है। मिस प्रवीण जी जुड़ चुकी हैं। तो मेरे भाई मोर इम्पोर्टेंटली एक चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वो ये है कि इस संडे को, प्रवीण जी आप भी सुन लीजिएगा, इस संडे को बेहद बेहतरीन N N C R T based, N C R T based दोस्तों एक छः घंटे की मैराथन लेकर आ रहा हूं दोस्तों ई वी एस सब्जेक्ट की। किसकी? ई वी एस सब्जेक्ट की। पूरी की पूरी N C R T based रहने वाली है ई वी एस की दोस्तों इस संडे मैराथन, राइट। छः घंटे तक चलेगी, छः बजे से। कब चलेगी दोस्तों? पाँच फरवरी यानी कि संडे को शाम छः पी एम से बारह पी एम तक चलने वाली है दोस्तों, शाम छः पी एम से बारह पी एम तक चलने वाली है। क्लियर है? हाँ हाँ चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपको एक तो खुद जुड़ना है, लेकिन साथ में साथ में सभी को जुड़ना। सर टीजीटी के लिए करा दो ना पहले। पूजा वर्मा जी टीजीटी का टाइम यही रहेगा, पाँच से छः हमारी टीजीटी की क्लास चलती रहेगी, ठीक है। ये मैं नहीं रोकूंगा, हालांकि इसको रोकने के लिए भी कहा जा रहा है क्योंकि बहुत कम लोग टीजीटी में हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोगों के लिए मैं इसको लेकर आ रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। लेकिन देखिए अब पीआरटी के लिए आपके पास KVS तो रहेगा ही रहेगा, बीस क्वेश्चन आपको आने ही आने, तो वो आपको मैराथन में कराए थे। वो उसके अलावा जो एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, जो और एक्स्ट्रा के क्वेश्चंस हैं जिसमें सारी चीज़ें कवर होंगी दोस्तों, वो मैं आपको यहाँ पर कराने वाला हूँ।
ठीक है, चलो इस क्वेश्चन पर आ जाते हैं भाई। तो इस क्वेश्चन में कौन सा फॉर्मूला लगा लगा देंगे, V square minus U is equal to two A S. तो ए बराबर क्या हो जाएगा, V square minus U square is equal to two S. और वी कितना है मेरे भाई, बीस का स्क्वायर माइनस सोलह का स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा, टू एस, टू और छत्तीस। ठीक है, तो इसको अगर हम यूज़ करें दोस्तों A square minus B square, तो ये हो जाएगा बीस प्लस सोलह कितना हो गया दोस्तों, छत्तीस, और बीस माइनस सोलह कितना हो गया, चार। ऐसी करते हो ना आप लोग। और ये हो जाएगा दो इंटू छत्तीस, तो ये छत्तीस में से चार गए, हो गया बत्तीस, और दो बटे छत्तीस, दो से ये सोलह बार गया, चार चौक सोलह, चार निम छत्तीस, चार बटे नौ आ गया। तो चार बटे नौ को कैसे करोगे, पॉइंट लगा के उतार लिया दोस्तों जीरो, नौ चौक छत्तीस, तो पॉइंट फोर करके ऑप्शन में तो कहीं है ही नहीं यार, कहाँ गलती कर दिए आप लोगों का। कितने सर मैराथन के क्वेश्चन आप ऐप पर डलवा दो प्लीज़। अरे मिस प्रवीण जी, मैराथन पहले लूँगा, उसको एक्सप्लेन करूँगा, तभी तो वो क्वेश्चन आएंगे भाई, तभी तो वो क्वेश्चन आएंगे। क्लियर? हाँ क्लियर। हाँ अच्छा, बारह को एग्जाम है ना साइंस का, चलिए बिल्कुल ठीक है, तो वो हमारी क्लास कंटिन्यू चलती रहेगी, लेकिन फिलहाल इसके लिए भी लेकर आ रहे हैं। क्लियर है ना? चलो आंसर नहीं आया कोई बात नहीं, इसको दोबारा से देख लेते हैं, फिलहाल हमने फॉर्मेट देखा। क्लियर? तो यहाँ पर नौ चौक छत्तीस होते हैं ना, तो पॉइंट चार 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 आएगा, लेकिन देखिए कहीं ना कहीं गलती हो गई है। क्लियर? इसको यहाँ से पकड़ लेते हैं। पहले देख लीजिए डेटा सही उतारा था ना हमने, सारा बीस था, सोलह था, और इसके अलावा दोस्तों छत्तीस था। ठीक है, हाँ ठीक है। तो v कितना था मेरे भाई, v है आपका छत्तीस, नहीं v है आपका बीस, यानी कि चार सौ माइनस सोलह का कितना होता है दो सौ छप्पन, तो ये आ जाएगा अपॉन टू, और s कितना था भाई मेरे छत्तीस, ठीक है। तो दस में से ये चार आ जाएगा, नौ में से पाँच गया चार आ जाएगा, तीन में से एक सौ चौवालीस और दो इंटू छत्तीस, ठीक है। तो दो से इसको काट दो सात और दो, और छः से इसको काट दो भाई छः छिंग छत्तीस और छः कन छः, छः दूनी बारह, और ये हो जाएगा दोस्तों छः दूनी बारह, तो दो आ जाएगा भाई इसका आंसर। तो क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो पहले हमारी कहाँ गलती हो गई थी, कैलकुलेशन में गलती हो गई थी। कहाँ गलती हो गई थी, कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई थी दोस्तों, राइट। लेकिन वो कैलकुलेशन मिस्टेक थोड़ा हम एक्सपेरिमेंट कर रहे थे मैथ पर, लेकिन सीधा सीधा v का 400, इसका दो सौ छप्पन अपॉन टू एस नीचे आ जाएगा, इसमें से इसको माइनस करेंगे एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस बटे छत्तीस दूनी बहत्तर, और करेंगे तो बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस होते हैं सीधे सीधे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये थे आपके आज के 25 क्वेश्चन। बाकी फिर आपको इसमें शाम को पाँच से छः चलती रहेगी, लेकिन मोर इम्पोर्टेंटली दोस्तों बिल्कुल अच्छे से याद कर लीजिएगा, आपको संडे, इस संडे ईवीएस की महामैराथन आपको मिलने वाली है दोस्तों। कौन सी मैराथन? महामैराथन आपको मिलने वाली है भाई। उसमें दोस्तों सारे टॉपिक्स रहने वाले हैं जो कि 6 पीएम से 12 तक चलेगी दोस्तों, है ना, 12 पीएम तक चलेगी मेरे भाई। क्लियर? संडे को यानी कि 5 फरवरी को। और सीधा सीधा एनसीईआरटी बेस्ड रहने वाला है। जो एनसीईआरटी है ना, पूरी एनसीईआरटी खंगोड़ दी है आपके कंटेंट के लिए मैंने। समझ में बात आ गई दोस्तों? चले तो चलिए दोस्तों, ये रहा। अब मैं आपको मिलूंगा अभी साढ़े छः बजे एसएससी वाले सेगमेंट में, वहां पर एसएससी का एक कंस-, आपको कंसेप्ट लेकर आऊँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं छः तीस पर, तब तक ख्याल रखिएगा। Okay bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।